क्लास 6 के बाइलोजी में जो चैप्टर नमबर 2 है सेल और आज का जो ऑनलाइन क्लास में जो डिसकस करेंगे और ऑनलाइन क्लास का जो टॉपिक होगा वह होगा राइवोजोम एंड लाइसोसोम कि हम बात अज़र करेंगे क्लासिक्स के बायलोजी में आज जो ओनलाइन क्लास के टॉपिक जो इंटर्नल पुस्ट्यान एंसर का हमारे इस चैक्टर नंबर दूप यानि शेल का आप लोगों ने प्रिविएस क्लासेश में इस शेल चैक्टर के बारे में पढ़ा भी था लेकिन आप लोगों का जो इंटर्न और अंसर वह बचे वेत हुआ हुआ जंगा जो टॉपिक है उसके पृष्चैन आज desc sent हुआं उसको लोगों को लिए काल आगी कालों इसमें परफॉंस्ट के परफस से थे आपके प्रocy promet के लिए दोगा तीसरा नमबर या एक बने बनाए रूप में आपको एक रेटिमेंट फॉर्म में को सब्सक्राइब त्यार भी देखा जिससे आप आने वाले इस तरह से जो पैटर्न जो आपका कुस्चंस का यह अगर जो हमने यहां पे लिखा है और उस चीज को अगर आप उसी के पैटर्न को फॉलू करते अगर आप लिखते हैं तो हम कह सकते हैं कि आपका जरूर आएंगे इस बाइलोजी सब्सक्राइब तो इसलिए हम लोगों को ध्यान दें जैसे कि पैटर्न की बात करेंगे तो आज का जो टॉपिक राइबो जोंप है तो उसमें अगर हम र जोंप राइबो जोंप आप रुटी क्यों जाना जाता है तो एक लाइब कि राइबो जोंप विच हो बूटीर सिंथेशीं और दूंचेश वा एन मोर इमां कपी रिवोजोंज और प्रोटीन फैक्टरी अजाल अगर बात करेंगे इसी में कि वूद इसका फोटी या जा कि हूं इसकोबड रिवोजोंज एक लाइंड बुलेंगे रिवोजोंज वार फोस्ट इसकोबड़ वाई पैलिट इन इसके दौरा होगा था तो पहले नामा साइंटिस्ट के दौरा होगा था अगर हम पुस्टिन्स आप से पुछ दे कि और विज टाइप ऑफ पार्टिकल्स इट विल बी एपियर राइवोजोम्स किस चेप में दिखेगा और किस पार्टिकल्स में यह हमारा अपियर सुंगे दिखेंगे तो हम कहेंगे कि राइवोजोम्स जो एस्फेरिकल इन सेफ होते हैं और यह राइवोजोम्स जो ग्रैनिवलर पार्टिकल्स भी होता है मतलब granular का मतलब होता है जैसे चीनी का दाना का जो साइट होता है तो मतलब कहेंगे या दानेदार होता है आप से बन मांचा पूछा जाएं कि राइबो जोन का पूछा जाए कि राइबो जोन का क्रोश्य अगर आप से पूछा जाएगे कि तो इस ताइब किसी से बने होते हैं तो आरे ने आपसे पुछा जाए राइबो जोंग इस फॉर्ण में प्रजेंट नहीं होते हैं तो यह कोई नहीं होता है अगर आपसे पूछा जाएं अगर आपसे पूछा जाया सब्सक्राइब किससे होता है तो आपसे पूछा जाएं राइब सोभ जोते हैं वा क्या थान करते हैं या जो डाम आउक से नाम से जाते हैं उसको यह रिमूब करने का था अगर आप से पुछा जाए राज लाज लाज लाज़ेशन के परकस नहीं तो कहेंगे यह जैसे दाज़ेश्टिव और पॉर्फुली जाए लाज़ेशन के परकस है एक अगर आपसे लाज़ेशन आप से स्वाहत आए जिसे के बारे की सब्सक्राइब के आप पूछा जाए तो और आपसे तोसंप पूछा जाए कि वाए लाज राज वांघ लाज़ेशन को आत्यां के खैली क्यों करते हैं इसलिए कहेंगे कि जबसेल डेमेज कर जाते हैं और यह पर्स्ट कर जाते हैं तो लाइसोस्वम जो अपना पुछ का पावर्फुल डाइजेस्ट कर जाएंगे धिरे धिरे लाइसोस्वम के नबर अपसल का क्या होंगे इस तरह से आज करें इतना ही नेक्स्ट क्लास नम लोग नेक्स्ट टॉपिक के साथ विलेगे थैंक्स और नाइस देग